Hello traders, welcome to my channel. My name is abhaypatil, back with the new understanding Market Behavior video. इसमें हम कल अगले वीक का एनालिसिस भी जो है कवर कर लेंगे। अगले वीक क्या हो सकता है, आज फ्राइडे है, मार्केट क्लोज हुआ है, हमने दो ट्रेड्स प्लान किए, कैसे किए, किस लॉजिक से किए, वो डिस्कस करते हैं। दोनों ट्रेड हमारे आज बुलिश ट्रेड्स थे और निफ्टी के अंदर दोनों ट्रेड्स हमने लिए थे। तो अगर आज का मार्केट हम देखेंगे, आज का अगर हम निफ्टी का 15 मिनट्स पे मार्केट देखें तो बहुत चॉपी मार्केट था। अब पूरे सेशन में एक रेंज बाउंड चल रहा था। अगर आप इसको इस जोन को हम छोटा करेंगे तो कुछ इस तरीके से मार्केट चल रहा था, ठीक है। और अगर एक चीज़ देखोगे ना, हर 15 मिनट की कैंडल, एक ग्रीन एक रेड, फिर ग्रीन फिर रेड, फिर ग्रीन रेड ग्रीन, तो कहीं ना कहीं आज बहुत अच्छा स्कैल्पिंग के लिए दिन था, रेंज बाउंड मार्केट था। प्रीमियम थोड़ा स्लो बढ़ रहे थे, बट वही एक्सपेक्ट कर सकते हैं आफ्टर अ ट्रेंडिंग थर्सडे की एक्सपायरी फ्राइडे को रेंज बाउंड मार्केट। लेकिन जो चंद्रयान थ्री, कांग्रेट्स एवरीबॉडी, जो भी बहुत बड़ा अचीवमेंट है, हम ये लॉन्च सक्सेसफुल होते से ही, I mean moon पे लैंड करते से ही हम फोर्थ कंट्री बनेंगे जो मून पे लैंड कर रहा है। तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। अब Chandrayaan three again congrats for everyone. अब वही रॉकेट जो है, हमने जो प्लान किया था 235 के आसपास सी का ट्रेड, वो 3 पी एम के बाद जाके हमारा निफ्टी का रॉकेट लॉन्च हो गया। तो हमारे जो दो ट्रेड्स प्लान किए, बुलिश ट्रेड्स थे, बहुत बेसिक ट्रेड्स थे, वो किस लॉजिक से किए गए मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। अब हमने 1 मिनट टाइम फ्रेम यूज़ किया और प्राइस एक्शन यूज़ किया। बहुत बेसिक प्राइस एक्शन था, आज मार्केट थोड़ा अच्छे तरीके से लेवल्स को फॉलो कर रहा था। इफ यू सी दिस, यहाँ पे अगर आप देखोगे मार्केट इस ट्रेंड लाइन सपोर्ट पे ऊपर, सपोर्ट पे ऊपर, इस सपोर्ट से ऊपर, सेम ट्रेड मैंने यहाँ पे प्लान किया। जब मार्केट ने ये ट्रेंड लाइन यहाँ से ब्रेकआउट दिया तो मैंने देखा अपॉर्चुनिटी सेलिंग वीक आ रही है, वहाँ पे बैंक निफ्टी जो है वो भी सस्टेन कर रहा है और यहाँ पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी बन सकती है लॉन्ग करने की। हाँ, थोड़ा रिस्की ट्रेड था बिकॉज नो डाउट ये लेवल बहुत बार टेस्ट हो चुकी थी, मुझे लग रहा था मे बी हो सकता है हमारे इसमें चल जाए, बट बिकॉज यहाँ पे एक वीक सेलिंग थी, मैं एक्सपेक्ट कर रहा था चलो एक स्कैल्प तो ले ही लेते। uh, एक बज रहा है, यहाँ से यहाँ तक का हम ट्रेड एटलीस्ट इतना तो आप मूव मिल ही जाएगा, ये प्लान करके हमने ट्रेड लिया। अगर आप देखोगे यहाँ पे स्ट्रीम के टाइम हमारी जो एंट्री थी इसी ब्रेकआउट के ड्यूरिंग हुई और हम वेट किए हमारे लेवल पे आने का, अराउंड 480 के आसपास हमारी एंट्री बनती और बाद में मार्केट ने यहाँ से इसी ट्रेंड लाइन से सपोर्ट लिया और ऊपर जाके हमारे जो टारगेट्स है वो हिट कर गया, बहुत अच्छे तरीके से रेजिस्टेंस तक यहाँ पे हिट कर गया। अगर आप बैंक निफ्टी देखोगे उसी टाइम जब हम ये ट्रेड प्लान कर रहे थे, बैंक निफ्टी भी काफ़ी वीक सेलिंग चल रहा था, तो कहीं ना कहीं मुझे लगा हो सकता है बैंक निफ्टी में भी रिवर्सल आ जाए और ये तो निफ्टी ऑलरेडी सपोर्ट पे, तो हम चलो इसे बाय कर लेते हैं और ट्रेड जो है सक्सेसफुल हुआ, बहुत लोगों को इसमें प्रॉफिट हो गया। उसके बाद का अगला ट्रेड हमने वेट किया, कुछ लोग होल्ड कर रहे थे, कुछ लोग इस ट्रेड को ट्रेलिंग एसएल यहाँ से निकाल के चले गए, कुछ लोगों ने देखा यहाँ पे एक डबल टॉप बन रहा है, इसी कैंडल पे लोग निकल गए और कुछ लोग यहाँ पे फ्लो फ्लो में यहाँ पे बुक कर लिए, सबने अलग अलग लेवल पे बुक किया। उसके बाद हम वेट किए, वॉलेटिलिटी देखे, डबल टॉप बन के नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर अगला ट्रेड प्लान मेरा हुआ एग्जैक्टली इस पॉइंट पे अराउंड वन फिफ्टी सेवन के आसपास। मैंने ट्रेंड लाइन यहाँ पे सिंपल एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ की। अगेन मैंने देखा कि मार्केट जो है यहाँ पर देखो, ये एक जो सेलर्स का ब्रेकआउट आया था, यहाँ पे सेलर्स का ब्रेकआउट आया था, यहाँ पे सेलर्स ट्रैप हो गए थे। मार्केट ने उनका एसएल खाया, फिर वापस सेलर्स की एंट्री हुई, उनका एसएल खाया। तो कहीं ना कहीं मुझे यहाँ पे एक डबल बॉटम जैसा पैटर्न और इस यहाँ पे सेलर्स की लिक्विडिटी लेके एक बहुत अच्छा मेरे को लग रहा था ये ट्रेड ऊपर जा सकते हैं, जो कि गया, but after three P M right. Market अगर यहाँ पे इतना कंसोलिडेट नहीं करता तो ये ट्रेड में पोटेंशियल था एकदम हाई जाने का, जैसे हमें यहाँ पे थ्री पी एम के बाद देखने मिला। तो टाइमिंग भी सही था, दो बजे के आसपास का टाइम था। अगर सेम ट्रेड हम दो बजे के आसपास देखेंगे तो हमें यहाँ पर आपको ट्रेड एंट्री देखने मिलेंगी। तो अराउंड यहाँ पे हमारी एंट्री हुई थी और हमने जो टारगेट है फाइव वन एट के आसपास ही रखा था। ये लेवल्स थे हमारे, हमने जब एंटर किया इस पॉइंट पे, हम देखो इस लाइन के ऊपर हमें लॉन्ग करना है, ये हम ट्रेड प्लान कर रहे थे फोर नाइन्टी सिक्स के आसपास। और मार्केट ने जो है यहाँ पे एक रेजिस्टेंस था, अब यहाँ का जो हाई प्रीवियस है अगर हम मार्क करेंगे, ये रेजिस्टेंस था जहाँ तक हमें मार्केट ने टारगेट दिया। फिर बहुत लोगों ने इस स्टॉप पे बुक किया। उसके बाद हम वेट करते गए करते गए। इंटरेस्टिंगली अगर थ्री पी एम की कैंडल देखोगे तो थ्री पी एम की candle somewhat around three P M की कैंडल बहुत बड़ी बुलिश बनी। बट मेरे को डर ये था because देखो थ्री पी एम क्या होता है, यूजुअली थ्री पी एम जो है मार्केट के लेवल्स को रिस्पेक्ट करता है और वहाँ पे वॉल्यूम आता है। तो मेरा यही डर था कि नीचे से मार्केट ट्रैवल कर रहा है और ऐसा ना हो जाए कि थ्री पी एम की कैंडल इस रेजिस्टेंस को हिट करके एक बड़ा सा रेड कैंडल बनाए, बिकॉज प्राइस एक्शन अगर आप देखोगे तो कुछ इस तरीके से मार्केट चैनल को फॉलो कर रहा था। तो मैंने थ्री पी एम ऑनेस्टली यहाँ पे बेरिश प्लान किया था, क्योंकि यहाँ पे बायर्स ऑलरेडी एंटर्ड थे, बायर्स के एसएल थे, फेक ब्रेकआउट बन सकता था। बट हमें हमने ऐसे रैंडमली हम थ्री पी एम प्लान नहीं करते। हमने यहाँ पे एक लेवल ड्रॉ किया कि अगर ये लेवल मार्केट क्रॉस करता है तो ही थ्री पी एम के पास थ्री पी एम का जो है ट्रेड लेना। अगर हम थ्री पी एम का एग्जैक्ट टाइमिंग देखते हैं यहाँ पे, ये देखो यहाँ पर एक थ्री पी एम के पहले ही ब्रेकआउट आ चुका था। कुछ लोगों ने यहीं पे सी बाय कर लिया, ये वाला ब्रेकआउट देखिए टू फिफ्टी नाइन को। लेकिन अगर एग्जैक्ट हम थ्री पी एम की कैंडल की बात करते हैं तो यहाँ पे हमने एक लेवल ड्रॉ की फाइव वन टू पे, और यही बोला कि अगर ये डब्ल्यू का ब्रेकआउट जो है फेल होता है तो न्यू ट्रेडर्स यहाँ पे पुट प्लान कर सकते हैं। और कुछ लोगों ने थोड़ा रिस्क लेके जो है थ्री पी एम के पहले ही इस ब्रेकआउट पे जो है लॉन्ग किया था। यहाँ पर जो ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट बन रहा था, इस ब्रेकआउट पे लोगों ने लॉन्ग किया था। मे बी हम अगर टू फिफ्टी नाइन को लॉन्ग करते तो अगर बहुत कुछ लोगों ने किया, अगर लॉन्ग करते तो अच्छा प्रॉफिट होता। बट अगर सिर्फ जो three P M hard core trade करते तो हम उस ट्रेड के लिए पुट ट्रेड सही होता, बिकॉज अगर मार्केट यहाँ पे देखो इस पॉइंट पे लोगों को ट्रैप करता, सी वालों को दस पंद्रह सेकंड ऐसे दिखा था कि ऊपर जा रहा है ऊपर जा रहा है, और यहाँ का रेजिस्टेंस टच करके रिजेक्शन लेके नीचे आ सकता था। तो ये भी प्लान सही होता थ्री पी एम अगर हम खासकर ट्रेड करते। तो overall it was a good day, good दो ट्रेड लिए, दो ग्रीन ट्रेड्स गए, मज़ा आया। बहुत इंपॉर्टेंट साइकोलॉजी जो हमने यहाँ पे यूज़ की वो था सपोर्ट का इस्तेमाल करना, वीक सेलिंग, वीकनेस अंडरस्टैंड करना, अब देखो यहाँ पे एक ब्रेकआउट था, लेकिन इस ब्रेकआउट के पहले हमने प्राइस एक्शन क्या देखा कि सेलर्स जो है मार्केट को गिरा नहीं पा रहे। ये फर्स्ट टाइम गिरा, ये सेकेंड टाइम जो है लोअर लो की जगह लोअर हाई जो मार्केट स्ट्रक्चर है वो चेंज होता गया था। यहाँ पे देखो यह सेलर्स ने पहली बार यहाँ लाया, फिर यहाँ लाया, फिर यहाँ लाया, तो यहाँ पे दिख रहा है कि सेलर्स कंप्लीटली वीकनेस, और फोर्थ टाइम तो नीचे एक ही कैंडल लेकर आ पाया, इसलिए यहाँ पे ये अपमूव ट्रिगर हुआ। तो ये बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें जो लाइव मार्केट में हम ध्यान नहीं देते, बट यही जो है डिफरेंस लाता है। और वन मिनट टाइम फ्रेम होने की वजह से इतने स्मॉल एसएल के साथ इतने अच्छे ट्रेड्स मिल जाते हैं। कभी-कभी यही ट्रेड आपको हंड्रेड पॉइंट्स की रैली दे देते हैं। तो ये सब हम कहाँ से सीखते हैं, कैसे सीखते हैं? या आप पूछोगे सर हम कैसे सीखे, हमें ये कुछ भी समझ नहीं आता, वन मिनट टाइम फ्रेम समझ नहीं आता, sir one minute time frame को मास्टर कैसे करें, साइकोलॉजी कैसे इंप्रूव करें, बेसिक्स कैसे परफेक्ट करें। तो आपके लिए मास्टर स्टूडेंट बंडल मैंने बनाया है, बीस वीडियोज़ है और वीडियोज़ इसमें ऐड होने वाले, चार कोर्स का मिक्स है, लाइफ टाइम प्रीमियम चैनल है, और इससे बेटर पैकेज आपको कहाँ मिलने वाला है जहाँ पे आपको पूरा market in depth zero to hundred सीखने को मिलता है। अब अगला वीक का भी हम एनालिसिस लेते हैं एक बार पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर जाके और देखते हैं क्या हो रहा है। तो इफ़ यू सी इस पॉइंट पे मार्केट जो है एक चैनल फॉलो कर रहा है, ठीक है। निफ्टी की बात करें, एक चैनल फॉलो कर रहा है इस पॉइंट पर, और इस चैनल का ब्रेकआउट दे चुका है मार्केट। लेकिन हमें देखना पड़ेगा मंडे को पूरा प्लान है ओपनिंग पे, and I hope market bearish open हो, बिकॉज यहाँ पे ये बायर्स फंस जाएंगे और हमें बहुत बड़ा स्पेस मिलेगा नीचे पुट लेने के लिए। प्रीवियसली यहीं से क्रैश हुआ था, यहीं से क्रैश हुआ था, एक और बार आए हम यहाँ से एक पुट ट्रेड प्लान कर सकते हैं। लेकिन अगर मान लेते हैं ये ब्रेकआउट देता है तो अभी क्या होगा, ब्रेकआउट देगा तो ये चला जाएगा ऑल टाइम हाई, तो हमारे पास ऊपर के लिए कोई टारगेट्स नहीं है, और हम राउंड राउंड लेवल के जो नंबर्स हैं वो प्लान कर सकते हैं। 564 के आसपास चल रहा है तो मे बी हम 600, 650 ऐसे टारगेट्स प्लान कर सकते हैं। बट ऊपर मैं थोड़ा इंटरेस्टेड नहीं हूँ, बिकॉज मुझे मे बी ऐसा मिले कि अगर मार्केट नीचे गिरता है और फिर ऊपर जाता है तो वीक सेलिंग करके फिर ऊपर जाता है, तो मे बी मैं फिर लॉन्ग करूँ, बट मुझे इस अपमूव का एक अच्छा खासा रिट्रेसमेंट चाहिए, तभी मैं ऊपर प्लान कर सकता हूँ। बेस्ट पॉसिबल सिनेरियो बेरिश होगा अगर मार्केट 575 के नीचे खुलता है, तो अगले वीक हम उस हिसाब से प्लान करते हैं जहाँ पे खुल सकता है। बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी में अगर देखेंगे ऑनेस्टली बैंक निफ्टी ज़्यादा बुलिश दिख रहा है, बिकॉज बैंक निफ्टी में काफ़ी टाइम से सेलिंग हो रही है, बट ये सेलिंग काफ़ी वीक थी। और अगर आप यहाँ पे एक चैनल भी देखोगे तो इस चैनल का मार्केट जो है बैंक निफ्टी ने ब्रेकआउट दिया, फर्स्ट टाइम बायर्स को इन्वाइट किया, फेल हो गया, अब सेकेंड टाइम जा रहा है, अच्छी क्लोजिंग दी है। अगर ये जाता है तो हमें अच्छे ऊपर की तरफ forty five thousand, forty five thousand five hundred और ऐसे टारगेट्स हमें मिल सकते हैं। तो अभी देखते हैं।
निफ्टी ने ब्रेकआउट दिया, बैंक निफ्टी ने ब्रेकआउट दिया, बट बैंक निफ्टी का जो सेटअप है वो बेटर लेकर लग रहा है because बहुत सारे सेलर्स बहुत टाइम से बैंक निफ्टी में इन्वॉल्व थे। तो अगला वीक बहुत मज़ा आएगा ट्रेड करने के लिए। एक और आपके लिए अनाउंसमेंट है, अगर आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए हुए कोई भी लिंक से अगर आप अकाउंट ओपन करके ट्रेड करते हो तो आपको आई बी जेड कोर्स जो है फ्री में मिल जाएगा। मैं उस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बना रहा हूँ कि इसका क्या प्रोसेस रहेगा और जो गूगल फॉर्म की लिंक है वो भी मैं उस वीडियो में डाल दूंगा ताकि आप उस वहाँ पे फॉर्म सबमिट करके कोर्स ले सको, ठीक है। तो आपको बस ये डिस्क्रिप्शन में अकाउंट ओपन करके ट्रेड करना है ताकि हम बैक एंड में चेक करें आप ट्रेड कर रहे हो कि नहीं और फिर आपको ऐड करें। तो हम हर मंथ एक्टिविटीज़ प्लान करेंगे, कोर्स हो गया, वेबिनार्स हो गए, जो भी चीज़ हो गए एक्टिव ट्रेडर्स के लिए, ठीक है। वीडियो कैसा लगा बताना। Thank you so much.